हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक्स्ट्रा Explain में। आज हम Explain करने वाले हैं एक ऐसी मूवी को जिसमें दो मासूम लड़कियों को कुछ लोग उठाकर उन्हें जंगल में ले जाते हैं और उनके साथ गलत काम करते हैं और उनसे धंधा भी करवाते हैं। दोस्तों, लड़कियां कैसे उनसे बचेगी वो हम इस मूवी में देखेंगे। तो दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है और हम केटी और स्लोन नाम की दो बेस्ट फ्रेंड को देखते हैं जो कि पढ़ाई करने न्यूयॉर्क जाने वाली होती है। दोनों बात कर रही होती है कि इस बार हम सिर्फ पढ़ाई ही नहीं करेंगे, इस बार तो हम न्यूयॉर्क भी घूमे गए। नेक्स्ट दिन दोनों को लेने केटी के अंकल आते हैं जिनका नाम जैसन होता है, जो कि एक एफबीआई एजेंट होते हैं। दोस्तों, केटी और स्लोन दोनों काफी मस्ती करते हुए अंकल जैसन के घर जाते हैं, जहां वो अंकल की गर्लफ्रेंड से मिलती है और उनसे मिलकर दोनों काफी खुश होती है। रात को केटी और स्लोन दोनों न्यूयॉर्क में घूमने जाने के बारे में बात करके काफी खुश होती है। अगले दिन जैसन उन दोनों को न्यूयॉर्क जाने के लिए बस स्टॉप तक छोड़ने जाते हैं क्योंकि दोनों अकेली जाना चाहती थी। बस स्टॉप पहुंचने के बाद केटी बताती है, आप अपने काम पर चले जाओ क्योंकि थोड़ी ही देर में बस आ जाएगी। तभी जैसन कहता है कि तुम पहुंचने के बाद मुझे मैसेज करना और कोड वर्ड इस्तेमाल करना ताकि मैं समझ सकूं कि तुम दोनों सेफ हो। फिर जेसन के जाने के बाद दोनों पास ही के होटल में कॉफी पीने जाती है, जहां पर दो लड़के आते हैं जिनका नाम जेड और लुकस होता है और उन दोनों से बातें करने लगते हैं। बातें करते हुए केटी और स्लोन उनके साथ घुल मिल जाती है। तभी दोनों लड़के कहते हैं, हम न्यूयॉर्क ही जा रहे हैं, अगर तुम चाहो तो हमारे साथ आ सकती हो। दोस्तों, यहाँ पर केटी उनके साथ जाने से साफ मना कर देती है। उनके जाने के बाद स्लोन केटी को उनके साथ जाने के लिए मना लेती है, जिसके बाद वो दोनों उनके साथ चली जाती है। दोस्तों, जेड और लुकस उनको न्यूयॉर्क ले जाने की बजाय जंगल के बीच उनके घर ले जाते हैं। घर पहुंच के दोनों ही डर के वापस जाने की बात करती है। तभी वहां पर एक औरत आकर उन्हें चाय पीने को कहती है। दोस्तों, औरत असल में जेड और लुकस की मोम होती है। वो बताती है, चाय पीने के बाद जेड और लुकस तुम दोनों को घर छोड़ देंगे। दोस्तों, चाय पीने के बाद दोनों को चाय पीते हुए चक्कर आने लगते हैं, जिसे लड़कियां समझ जाती है कि कुछ तो गड़बड़ है और इस वजह से वो भागने लगती है। लेकिन जेड और लुकस दोनों को पकड़ के वापस घर में ले आते हैं। फिर अगले दिन जब दोनों को होश आता है तो वो दोनों खुद को जंगल के बीच एक कंटेनर के अंदर चैन से बंधा हुआ पाती है। दोस्तों, लड़कियां देखती है उनके कुछ कपड़े भी निकाल दिए थे, जिससे दोनों काफी डर जाती है और चिल्लाने लगती है। जहां सामने से जेड आता है और कहता है कि यहां तुम्हें कोई नहीं सुनने वाला क्योंकि आसपास कोई नहीं है। वो उन्हें जरूरी सामान देकर चला जाता है। तब वहां बोरिस आता है और केटी को खड़ी होने को कहता है। तभी पास के कंटेनर से जेड निकलता है, जिसके बाद जेड दोनों को कपड़े निकालकर नहाने के लिए कहता है। तभी वहां पर एक पुलिस वाला आता है, जिसे देखकर दोनों उससे मदद मांगती है। तभी पुलिस वाला मदद करने का नाटक करता है। तभी यहाँ पर पता चलता है कि वो पुलिस वाला उनसे मिला हुआ है, जिसके बाद पुलिस वाला पावर की गोली खाकर केटी के साथ काफी देर तक गलत काम करता है। उसके बाद वहाँ पर एक नशेड़ी आदमी आता है और वो स्लोन को सिलेक्ट करता है और फिर कंटेनर के अंदर जाके स्लोन के साथ बहुत ही बुरी तरह से गलत काम करता है। दोस्तों, इसे हमें मालूम पड़ता है कि वो लोग केटी और स्लोन से धंधा करवा रहे थे। वही हम अंकल जैसन को देखते हैं जो कि कॉलेज में कॉल करता है क्योंकि दोनों लड़कियों ने कई दिनों से कॉल या मैसेज नहीं किया था। कॉलेज में कॉल करने पर अंकल जैसन को मालूम पड़ता है कि दोनों लड़कियां तो कॉलेज पहुंची ही नहीं, जिसके बाद वो तुरंत उन दोनों को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। वहीं जंगल में जेड और लुकस किसी की आवाज सुनकर केटी और स्लोन को मास्क पहना देता है और तभी वहां पर सुअर का मास्क पहनकर एक आदमी आता है, दोस्तों जेड और लुकस दोनों लड़कियों का मास्क निकाल देते हैं। वही लड़कियां मास्क वाले आदमी को देख चिल्लाने लगती है। दोस्तों मास्क वाला आदमी स्लोन को सिलेक्ट करता है, जिसे जेड स्लोन को उसे दे देता है। मास्क वाला आदमी स्लोन को कंटेनर के अंदर ले जाता है, जहां मास्क वाला आदमी उसके साथ गलत काम करता है। मास्क वाले आदमी के जाने के बाद केटी स्लोन के पास जाती है। वो देखती है स्लोन रो रही होती है और उसकी हालत पहले से ज्यादा बिगड़ गई होती है। वही अंकल जैसन पुलिस स्टेशन जाते हैं एफआईआर दर्ज करवाने, जहाँ हम उसी पुलिस वाले को देखते हैं जिसने गोली लेकर केटी के साथ गलत काम किया था। यहाँ पर पुलिस वाला कहता है हम दोनों लड़कियों को ढूंढने में आपकी मदद जरूर करेंगे। वही जैसन उस होटल में जाता है जहां से दोनों उस गाड़ी में बैठी थी। वहां होटल ओनर बताता है वो दोनों दो लड़कों के साथ ब्लू कलर की कार में गई थी। वही हम केटी और स्लोन को देखते हैं जिन पर एक नशेड़ी नजर रखे हुए होता है और उसके पास चैन की चाबी भी होती है। दोस्तों स्लोन नशेड़ी को अपनी ओर अट्रैक्ट कर उसके पास जाती है और मौका देख स्लोन उसे काट लेती है, जिसे वो नशेड़ी मारा जाता है। अब स्लोन और केटी दोनों आजाद हो जाती है और एक जगह पर छिप जाती है। तभी वहाँ दूसरा राउंड लेने पुलिस वाला आता है। यहाँ पर मौका देख दोनों लड़कियां उसकी कार लेकर भाग जाती है और एक शॉप में जाके कुछ हथियार खरीदती है। अब दोनों लड़कियां बोरिस के घर जाती है और उसे खूब टॉर्चर करती है और आखिर में मार देती है। उसके बाद दोनों एक चर्च में जाती है। चर्च में दोनों लड़कियों को देख फादर की तो फटी पड़ती है और यहाँ पर हमें मालूम पड़ता है कि वो मास्क वाला आदमी और कोई नहीं बल्कि फादर ही था। दोस्तों केटी और स्लोन दोनों फादर को कार से बांधकर दूर तक घसीटती है और आखिर में उसे जिंदा ही जला देती है। उसके बाद दोनों पुलिस वाले के पास जाने का तय करती है। वही हम पुलिस वाले को देखते हैं जिसने अंकल जैसन को पकड़ के रखा होता है और उनके पास के कमरे में दो लड़कियों को भी बांध के रखा था। पुलिस वाला लड़कियों के साथ गलत काम करने वाला होता है, लेकिन सही वक्त पर केटी और स्लोन आ जाती है। स्लोन पुलिस वाले के सर पे मार के उसे बेहोश कर देती है। अब केटी और स्लोन दोनों मिलकर पुलिस वाले को बांध देती है और तभी केटी अंकल जैसन के कमरे को बंद कर पुलिस वाले को शूट कर देती है, जिसके बाद केटी और स्लोन दोनों जेड को उसकी मॉम के सामने बहुत ही बुरी तरह से मारती है। वो जेड को इतना मारती है कि वो मर ही जाता है और उसके बाद लड़कियां मोम को दूसरी जगह ले जाती है जहां लुकस था। लड़कियां उसे भी गोली मार के मार देती है और ये देख मोम बहुत रोने लगती है। तभी केटी एक कटर को लेकर मोम की ओर बढ़ती है और उसे भी मार देती है। मूवी के आखिर में हम केटी और स्लोन को अंकल जैसन के घर देखते हैं जो कि सब न्यूयॉर्क घूमने भी गए थे और केटी और स्लोन आखिर में अपने शहर वापस आ जाती है। और इसी के साथ ये मूवी खत्म होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.